सभी साथियों को नमस्कार। आज हम इस वीडियो में D el ed तृतीय सेमेस्टर के अंतर्गत समास प्रकरण पर चर्चा करेंगे। हम इसमें देखेंगे समास कितने प्रकार के होते हैं और उनके परिभाषा क्या है और उनके कुछ उदाहरणों पर प्रकाश डालेंगे। तो अब आगे देखते हैं समास के प्रकार। समास के भेद, समास के छह भेद होते हैं। अव्ययीभाव, तत्पुरुष, द्विग, द्वंद्व, बहुव्रीहि, कर्मधारय। अब हम देखते हैं कि अव्ययीभाव समास किसे कहते हैं। समास, अव्ययीभाव समास की चर्चा करने से पहले हम समास का तात्पर्य देख लेते हैं। समास तात्पर्य क्या होता है, समास का मतलब क्या होता है। समास का तात्पर्य है संक्षिप्तीकरण। दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बने हुए एक नवीन एवं सार्थक शब्दों को समास कहते हैं। जैसे रसोई के लिए घर, इसे हम रसोई घर भी कह सकते हैं। Sanskrit एवं अन्य भारतीय भाषाओं में समास का बहुतायत में प्रयोग किया जाता है। अब हम देखते हैं अव्ययी भाव समास। पूर्व पदार्थ प्रधानो अव्ययी भाव। जिस समास का पहला पद पूर्व पद प्रधान हो वह अव्यय हो, उसे अव्ययी भाव समास कहते हैं। जैसे यथाशक्ति, शक्ति के अनुसार, आमरण मृत्यु तक, इनमें यथा और आ अव्यय हैं। तो आगे देखते हैं अव्ययी भाव समास के अन्य उदाहरण देख लेते हैं। जैसे यथा समय, समय के अनुसार, यथा रुचि, रुचि के अनुसार, प्रतिवर्ष, प्रत्येक वर्ष, प्रति सप्ताह, प्रत्येक सप्ताह। आगे देखते हैं प्रति पल, पल पल, प्रत्येक, आजीवन, आमरण, निडर। ये हमारे कुछ अव्ययी भाव समास के उदाहरण थे। आगे देखते हैं तत्पुरुष समास। उत्तर पदार्थ प्रधान हो तत्पुरुष। तत्पुरुष समास, जिस समास का उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद गौण हो उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। ज्ञातव्य है विग्रह में जो कारक प्रकट हो उसी कारक वाला वह समास होता है। आगे देखते हैं तत्पुरुष समास के आठ भेद होते हैं। कारक चिन्हों के अनुसार इस समास के आठ भेद हो जाते हैं। कर्ता तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष, करण तत्पुरुष, संप्रदान तत्पुरुष, अपादान तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष, अधिकरण तत्पुरुष और संबोधन तत्पुरुष। अब इनसे हम एक एक परिभाषा, एक एक उदाहरण देखते हैं। जैसे ग्राम गतः, ग्राम को गया हुआ, यश प्राप्त, यश को प्राप्त। उसके बाद परलोक गमन, परलोक को गमन, शरणागत, शरण को आया हुआ। चूंकि यहाँ कर्ता के बाद कर्म को, कर्म को चिन्ह है यहाँ पर, इसलिए द्वितीय तत्पुरुष हुआ। उसके बाद हम देखते हैं करुणा पूर्ण, करुणा से पूर्ण, शोकाकुल, शोक से आकुल, ये हो गया तृतीय तत्पुरुष का। उसके बाद प्रयोगशाला प्रयोग के लिए साला, डाक घड़ी, डाक के लिए गाड़ी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हमारा के लिए, हम सब अवगत है पहले से कि के लिए चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग होता है, इसलिए यहाँ चतुर्थी तत्पुरुष हो जाएगा। उसके बाद ऋण से मुक्त, उसके धन से हीन, इसी प्रकार से आगे देखते हैं। भूदान, राष्ट्र गौरव, गृह प्रवेश, गृह में प्रवेश, पर्वतारोहण, पर्वत पर आरोहण। आप भली भांति परिचित हैं कि मे पे पर होता है, इसलिए यहाँ पर तत्पुरुष समास यहाँ पर भी होगा। अब आगे देखते हैं संख्या पूर्वो द्विगु, द्विगु समास। जिस समास का पूर्वपद संख्या वाचक विशेषण हो उसे द्विगु समास कहते हैं। इससे समूह अथवा समाहार का बोध होता है, जैसे त्रिभुवनम। इसके और भी उदाहरण देखिए, जैसे दो पहर, दो पहरों का समाहार, शताब्दी, सौ सालों का समूह, पंचतंत्र, पांच तंत्रों का समाहार, सप्ताह, सात दिनों का समाह। उसके बाद देखते हैं द्वंद्व समास, उभय पदार्थ प्रधानो द्वंद्व। जिस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं तथा विग्रह करने पर और अथवा या एवं लगता है वह द्वंद्व समास कहलाता है, जैसे पितरौ। आगे देखते हैं इसके उदाहरण। आप यहाँ पर ध्यान देने योग्य बातें हैं कि द्वंद्व समास तीन प्रकार के होते हैं। इतरेतर द्वंद्व, देखते हैं क्या होता है। यहाँ दोनों पदों को बराबर महत्व होता है, वहाँ इतरेतर द्वंद्व होता है। जैसे माता पिता खाना खा रहे हैं, यहाँ पर माता और पिता दोनों खाना खा रहे हैं का आशय व्यक्त होता है, दोनों पदों का समान महत्व है। इस समास का विग्रह और, एवं, तथा व आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद विकल्प द्वंद्व या वैकल्पिक द्वंद्व भी कहा जाता है। दोनों पदों में से किसी एक पद विकल्प का अर्थ सही होता है, जैसे व्यापार में घट बढ़ हो रही है। इस वाक्य में घट बढ़ सामासिक पद है। व्यापार में किसी एक समय में घट होगी या बढ़ होगी, अतः यहाँ घट अथवा बढ़ में से कोई एक विकल्प किसी व्यापार में घटित होगा। इस समास का विग्रह या अथवा शब्दों की सहायता से किया जाता है। उसके बाद देखते हैं द्वंद्व समास के अंतर्गत तीसरा और अंतिम समाहार द्वंद्व। जब सामासिक पदों में दो से अधिक समूह का बोध हो समाहार द्वंद्व कहलाता है। जैसे हाथ पांव बचाकर काम करे, इस वाक्य में हाथ पांव सामासिक पद है। यहाँ इस पद का अर्थ हाथ पैर आदि बचाकर कार्य करने से है। सिर्फ हाथ पैर ही नहीं, शरीर के अन्य अंगों को भी बचाकर कार्य करने के लिए कहा जा रहा है। इस समास का विग्रह आदि इत्यादि शब्दों के साथ किया जाता है।
अब देखते हैं बहुव्रीहि समास। अन्य पदार्थ प्रधानो बहुव्रीहि। बहुव्रीहि समास जिस समास के दोनों पद अप्रधान हो और समस्त पद के अर्थ के अतिरिक्त कोई सांकेतिक अर्थ प्रधान हो, उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं, जैसे पीताम्बर। इसके और उदाहरण देखते हैं, जैसे नीलकंठ भगवान शिव या मोर, चक्रधर भगवान विष्णु, गजानन गणेश जी, चंद्रशेखर भगवान शिव, लंबोदर गणेश जी, पीताम्बर भगवान कृष्ण और चतुरानंद भगवान ब्रह्मा। इसके बाद हम देखते हैं विशेषण विशेष बहुलम कर्मधारय, जो कि कर्मधारय समास का Sanskrit श्लोक है। जिस समास का उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद व उत्तर पद में विशेषण विशेष्य अथवा उपमान उपमेय का संबंध हो, वह कर्मधारय समास कहलाता है, जैसे नीलम कमलम। इसके और भी उदाहरण हम देखते हैं। कर्मधारय समास के अन्य उदाहरण देखिए। देह लता, देह रूपी लता, नव युवक, नव है जो युवक, कमल नयन, कमल के समान नयन, नील कमल, नीला है जो कमल। ये हमारे कर्मधारय समास के अन्य उदाहरण हैं। धन्यवाद। मैं Ram Sharan Seth, प्रवक्ता, DIET Firozabad.